किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन के कंद का आकार कैसे बनाए, लहसुन को बड़ा बनाने के लिए कौन-कौन से काम करना चाहिए। जैसा कि दोस्तों अभी ऊटी लहसुन व विदिशा लहसुन की स्टेज लास्ट स्टेज पर चल रही है, जिसमें से कंद का निर्माण हो रहा है। तो कंद का आकार बढ़ाने, कंद को बड़ा मजबूतीदार व वजनदार बढ़ाने के लिए आपको इसमें कौन-कौन सी दवाएं करनी चाहिए, मैं इस वीडियो में ऐसे तीन तरीके बताने वाला हूं जिनका खर्चा नाम मात्र का है और इन तीनों दवाइयों व खाद के प्रयोग से आपके लहसुन की कंद की साइज डबल बनेगी, लहसुन बड़ा व वजनदार बनेगा। तो ये तीन ही दवाइयों व खाद की जानकारी आप हमारे वीडियो में देखिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, पास वाले घंटे के निशान पर भी अवश्य बटन दबा दीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियो के नए-नए नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिले। जैसा कि दोस्तों लहसुन के कंद को बड़ा बनाने के लिए हम सबसे पहली बात करेंगे जीरो जीरो पचास। दोस्तों एन पी के जीरो जीरो पचास के अंतर्गत पचास परसेंट पोटास पाया जाता है। लहसुन को जब आधा कंद बनना शुरू हो जाता है या आधा से ज़्यादा बन जाता है या लहसुन 80 से 90 दिन का हो जाता है, उस समय पर लहसुन की फसल में पोटास का प्रयोग करना चाहिए। एन पी के जीरो जीरो पचास एक वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइजर है जिनके अंतर्गत पचास परसेंट पोटास और सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट सल्फर का कॉम्बिनेशन पाया जाता है। ये वाला खाद आपके लहसुन के कंद को बड़ा बनाने में और लहसुन के कंद को फूलाने वाले खाद को हम इसके बारे में बात कर सकते हैं। ये जो एन पी के जीरो जीरो पचास है इसका प्रयोग आपको लहसुन की आखिरी स्टेज पर करना चाहिए। अगर एन पी के जीरो जीरो पचास के डोज की बात करें तो स्प्रे में आप एक किलो प्रति एकड़ और अगर आप ज़मीन में फूक रहे हैं या पानी के साथ चला रहे हैं तो छः किलो प्रति एकड़ आपको एन पी के जीरो जीरो पचास का प्रयोग करना चाहिए। दूसरा खाद लेना है आपको सूक्ष्म पोषक तत्व यानी कि बोरान का प्रयोग। दोस्तों बोरान का मैंने आपको पहले भी वीडियो दिया है। बोरान सूक्ष्म पोषक तत्व है जो कि आपके लहसुन की कंद में कंद फट रहा है, तना फट रहा है तो उस समस्या को कंट्रोल कर लेगा। साथ में लहसुन के कंद की क्वालिटी को बनाएगा, लहसुन के कंद की क्वालिटी को मेंटेन करेगा और लहसुन में वजन बढ़ाने का काम करेगा, लहसुन में सफ़ेदी और पर्दे को मजबूत बनाने का काम करेगा। तो आप इस समय पर भी आप बोरान का प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको तीसरा खाद लेना है। खाद के साथ ही आपको वह दवाई लेना है पीजीआर, यानी कि लहसुन की फसल में आपको लास्ट और आखिरी स्टेज पर आपको लहसुन में पीजीआर यानी कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का इस्तेमाल करना है। मार्केट में प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर भी अनेक प्रकार के आते हैं, जिससे कि सिजेंटा की कल्टार, काल्डा का चमत्कार और बीएसएफ कंपनी का लियोसिन। ये कुछ तीन बेस्ट पीजीआर है जिनका प्रयोग किसान भाई लोग समय समय पर करते आ रहे हैं। लेकिन मैं 10 से 15 सालों से काफ़ी ज़्यादा ऊटी लहसुन की खेती कर रहा हूँ। मेरे भी इस बार 20 बीघा का ऊटी लहसुन है और मैं हर बार आखिरी स्टेज पर सिजेंटा कंपनी की कल्टार का प्रयोग करता हूँ। कल्टार के अंदर टेक्निकल की बात करें तो इसके अंदर टेक टेक्निकल पेक्लाब्यूट्राजोल तेईस परसेंट एस वाला फॉर्मूला होता है और आपको एक एकड़ में 100 एम एल कल्टार का स्प्रे करना चाहिए। इनके साथ आप एन पी के ज़ीरो ज़ीरो पचास का प्रयोग भी कॉम्बिनेशन बना के कर सकते हैं, साथ ही इनके साथ बोरान का प्रयोग भी कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने लहसुन की फसल में ये तीनों जो खाद व दवाइयाँ बताई हैं, इन तीनों खाद व दवाइयों का प्रयोग करके आप लहसुन के कंद को बड़ा बना सकते हैं। इसके अलावा आपको किसी भी अन्य प्रकार की महंगी दवाइयाँ डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये जो तीनों तीनों दवाइयाँ हैं, अगर समय पर लहसुन की फसल में आप इसका स्प्रे कर देते हैं तो आपके लहसुन के कंद को बड़ा वजनदार, चमकदार और ज़्यादा भाव में बेचने से कोई भी नहीं रोक सकता है। तो दोस्तों, आप को किन किन खाद व दवाइयों का प्रयोग करते हैं, आप हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइए। धन्यवाद किसान भाइयों, जय जुबान, जय किसान।